पूरी लद्दाक में चीन से तनातने के बीच दुनिया का सबसे ताकतवर लड़ा को विमान राफेल 29 जुलाई को भारत पहुँच जाएगा पांच राफेल लड़ाको विमानों ने फ्रांस के एर बेस से भारत के लिए उडान भर दी है भारती वायुसिना के फाइटर पाइलेट साथ हजार किलो मीटर की हवाई दूरी तैकर के बुद्वार को अमबाला एर बेस पहुँचेंगे राफेल से भारती वायुसिना की मौजूदा टाकत में जबरदस्त इजाफा होगा क्योंकि पाँचवी जणरेशन के इस लडाकू जेट की मारक चमता जैसा लडाकू विमान चीन और पाकिस्तान के पास नहीं फ्रांस से रिवाना हुए इन विमानों को सैयुक्त अरब अमीरात में एक एर बेस पर उतारा जाएगा और फ्रांस के टैंकर विमान से इधन बरा जाएगा इसके बाद विमान अमबाला एर बेस के लिए आगे का सफर तै करेंगे फ्रांस से राफेल विमानों को सत्रा गोल्डन एरोज कमांडिंग आफिसर के पाइलेट लेकर आ रहेगे सबी पाइलोटों को फ्रांसी सी दस ओल्ट एवियेशन कमपनी द्वारा प्रसिक्षन किया गया गये इन्यामबाला की एयर फोर्स स्टेशन पर 29 जुलाई को वायूसेना में शामिल किया जाएगा